पर जब से शायद जे ओ आठ सौ सत्रह आया है, ठीक है, अब शायद जे ओ आठ सौ सत्रह वाले इसका रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं। आपको याद होगा हमने एक वर्ड देखा था देहरी मोनूमेंट्स, ये भी एक तरह का सिंबल है सती का, it is a symbol of Sati. Time में जो है वो चंबा डिस्ट्रिक्ट में लास्ट टाइम जो है सती को प्रैक्टिस किया गया था, ठीक है। फल इंडस्ट्री की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने अमेरिकी किस्म के जो सेब के पौधे हैं वो सबसे पहले कहाँ पे लगाए थे? कोटगढ़ में, ठीक है। बेगार प्रथा को शिमला डिस्ट्रिक्ट में कब समाप्त किया गया था? वर्ष 1921 में। H P forest corporation limited, इसको भी सेटअप किया गया था वर्ष 1974 में। इस म्यूजियम का जो नाम है वो उरुस्वती किस वर्ष सेटअप किया गया था? 1993। तो ये ईयर आपने याद रख लेना है। लॉन्ग केलोंग म्यूजियम डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति। इसी तरह से आर के जी मेडिकल कॉलेज ये हमें देखने को मिलता है district Hamirpur. C S K Palampur university से आपने याद रखना है कि यहाँ पर जो है दो पर्सन ने जो है यहाँ पे पेटेंट प्राप्त किया है। वो दो पर्सन कौन है? एक तो है डी सी शर्मा, डी सी, दूसरा है आश बंसल। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो सेशन में। एच पी जी के की वीडियो सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम पार्ट 38 को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो सेशन को। देखते हैं question number 431, who erected the place at Nada called Rajnagar in HP. Himachal Pradesh में राजनगर कहे जाने वाले महल का नाडा में किसने निर्माण किया था? तो नाडा महल को इरेक्ट करवाने वाले व्यक्ति थे उमेद सिंह। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कुछ एक फैक्ट्स हैं उनको हम यहाँ पे देखते हैं। नाडा जो प्लेस है वो बनाया था उमेद सिंह, ठीक है। बाद में इसका जो नाम है वो चेंज करके कर दिया गया था राजनगर। ये वाला पॉइंट आपने याद रखना है। और इसी उमेद सिंह के बारे में आपने एक चीज़ याद रखनी है कि इसने जो है वो ऑर्डर पास किया था कि कोई भी रानी जो है अब इसके बाद सती नहीं होगी। तो आपने यहाँ से एक फैक्ट याद रखना है कि ये जो ऑर्डर है वो कब पास किया गया था, 1764 में, ठीक है। तो ये पॉइंट आपने ज़रूर याद रखना है। और अगर आपको याद होगा हमने एक वर्ड देखा था देहरी मोनूमेंट्स, अगर आपको याद हो तो देहरी मोनूमेंट्स जो है ये भी एक तरह का सिंबल है सती का, it is a symbol of Sati. इसी तरह से हमने एक और पॉइंट देखा था राजा चरपट सिंह के बारे में, चरपट या फिर चरहट सिंह। इसके टाइम में जो है वो चंबा डिस्ट्रिक्ट में लास्ट टाइम जो है सती को प्रैक्टिस किया गया था, ठीक है। Last time Sati will be practice, ये आपने इस राजा से याद रखना है। 432, which pass is not located in district Chamba of HP. Himachal Pradesh के जिला चंबा में कौन सा दर्रा स्थित नहीं है? तो यहाँ पर अगर हम ऑप्शन डी को यहाँ पे देखें कुंजुम पास को, तो कुंजुम पास जो है वो हमें देखने को मिल जाता है लाहौल और स्पीति में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसी तरह से कुछ एक और पासिस है जैसे साज पास, इसको अगर हम देखें तो ये हमें देखने को मिलता है चंबा और पांगी के बीच। इसी तरह से चोबिया पास, ये हमें देखने को मिलता है लाहौल और भरमौर। तो इन दो पॉइंट्स को भी आपने ज़रूर नोट करना है।
Next is four three three, Kherat is a folk dance of which district of HP. Kherat Himachal Pradesh के किस जिले का लोक नृत्य है? तो खेरात जो कि एक फोक डांस है, ठीक है, ये भी आपने इस तरह से याद रखना है। तो ये फोक डांस है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू का, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसी तरह से डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में और कौन कौन से डांस जो है वो प्रैक्टिस किए जाते हैं, जैसे कड़थी हो गया, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछ पूछ लिया जाता है, ढीली नाटी, ठीक है, रुचका हो गया, उजक जामा हो गया, स्वांग तेगी बहुत बार पूछा जाता है, और खेरात इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इन सबको भी आपने याद कर लेना है और नोट्स में ऐड कर लेना है। जितने भी आपको प्लेलिस्ट में क्वेश्चंस दिख रहे हैं ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, पी वाई क्यू क्वेश्चंस है, ठीक है, इसलिए ये सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके लिए। तो इन वीडियो सीरीज़ को इतना लाइटली मत लेना, लास्ट में जब आपके पास एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे तब आपको इनकी वैल्यूज़ का पता लगेगा। नेक्स्ट है four three four, Chabutra hills are located in which district of HP. Chabutra पहाड़ियाँ हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो ये सिचुएटेड है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। इसी तरह से जब हमने हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट की माउंटेन रेंजेस को डिस्कस किया था तो वहाँ पर हमने तीन रेंजेस मेनली देखी थी, एक जगदार, चबूतरा हिल्स और सोलह सिंगी धार। तो इन तीन को आपने हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से याद रखना है। नेक्स्ट है four three six, who invaded Kangra in eighteen zero five A D. अठारह सौ पाँच ए डी में कांगड़ा पर किसने आक्रमण किया था? वैसे तो सभी को इसका आंसर पता है, ठीक है, क्योंकि 1805 की अगर टाइमलाइन की हम बात करते हैं तो उस टाइम पर हमारे को गुरखास इन्वेजन देखने को मिलता है। एक रिलेशन आप इसका इस तरह से भी देख सकते हैं, जब राजा संसार चंद ने बिलासपुर पे अटैक किया था तो उस टाइम पर वहाँ के राजा कौन थे? महानचंद। तो महानचंद ने किसको इन्वाइट किया था? गुरखा कमांडर अमर सिंह थापा को। तो 1805 की टाइमलाइन रिलेट है अमर सिंह थापा से, तो राइट आंसर होगा option number C. Next is four three seven, Tirthan wild life sanctuary is situated in which district of HP. Tirthan वन्य जीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। और एक आपने याद रखनी है कायस, ये भी कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। अगला है four three eight, Satyanand Stokes belongs to which country. Satyanand Stokes किस देश से संबंध रखते हैं? तो सत्यानंद स्टोक्स अगर आप जानते होंगे तो बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी है, ठीक है। अगर हम एप्पल की बात करते हैं, ठीक है, एप्पल इंडस्ट्री की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने अमेरिकी किस्म के जो सेब के पौधे हैं वो सबसे पहले कहाँ पे लगाए थे? कोटगढ़ में, ठीक है। और कोटगढ़ को जो है वो वैली ऑफ एप्पल के नाम से भी जाना जाता है, वैली ऑफ एप्पल्स, क्योंकि सबसे पहला जो अमेरिकी किस्म का सेब का पौधा है वो कहाँ पे प्लांट किया गया था? कोटगढ़ में। और कोटगढ़ में ही एक बहुत सुंदर लेक है ताना जुब्बड़, ठीक है, ये भी आपने याद याद रखना है। तो आपको क्वेश्चन बनता है ताना जुब्बड़ लेक किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? तो शिमला डिस्ट्रिक्ट में ये सिचुएटेड है। एग्जैक्ट पूछा जाए तो कोटगढ़ में ये पड़ती है। तो सत्यानंद स्टोक्स बिलोंग करते थे यूएसए से, और इनके बारे में आपने एक याद रखना है, इनकी एक फेमस बुक है, ठीक है, जिसका नाम है सत्यकाम।
सत्यकाम बुक आपने इनसे याद रखनी है। और सत्यानंद स्टोक्स के ही प्रयासों से वर्ष 1921 में शिमला डिस्ट्रिक्ट में जो है वो बेगार प्रथा को भी समाप्त किया गया था। ठीक है, तो आपने ये भी याद रखना है कि बेगार प्रथा को शिमला डिस्ट्रिक्ट में कब समाप्त किया गया था, वर्ष 1921 में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं 439, who of the following from HP has set the world record of fastest and most accurate typing. Himachal Pradesh से निम्न में से किसने सबसे तेज व अत्यधिक सटीक टाइपिंग का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो वो व्यक्ति थे राजेंद्र सिंह। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। और जब से शायद जे ओ 817 आया है, ठीक है, अब शायद जे ओ 817 वाले इसका रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं। अगला है 440, famous Baba Balaknath temple is located in which sub division of HP. बहुत बार हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये सिचुएटेड है बड़सर में, तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी। कल हमने एक बाबा बालकनाथ गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज को भी डिस्कस किया था, जो कि हमने कहाँ पे देखा था, चकमो डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर। अगला है 441, HP state electricity board was constituted in which year. Himachal Pradesh राज्य विद्युत बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो हिमाचल प्रदेश इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को एस्टेब्लिश किया गया था 1971। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी। इसी तरह से आपने याद रखना है 1971 में एच पी पी एस सी को भी एस्टेब्लिश किया गया था, Himachal Pradesh public service commission को। और एक ईयर आपने याद रखना है 1974। 1974 में क्या क्या चीज़ें हुई थी? एक तो एच आर टी सी को यहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया था, एग्जैक्ट डेट आपने याद रखनी है सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1974। और क्या हुआ था, हिप्पा को भी यहाँ पे सेटअप किया गया था, ठीक है, जो कि फेलॉन में हमें देखने को मिलता है। इसी तरह से आपने एक याद रखना है HP forest corporation limited, इसको भी सेटअप किया गया था वर्ष 1974 में। तो ये तीन जो है ये भी आपने इस टाइमलाइन से याद रखना है। नेक्स्ट है 442, Urusvati Himalayan folk art museum is located at which place in HP. Himachal Pradesh में किस स्थान पर उरुस्वती हिमालयन लोक कला संग्रहालय स्थित है? तो Urusvati Himalayan folk art museum situated है कुल्लू के नगर में। तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी। और इस म्यूजियम का जो नाम है वो उरुस्वती किस वर्ष सेटअप किया गया था? 1993। तो ये ईयर आपने याद रख लेना है। इसी तरह से और कौन-कौन से म्यूजियम हैं, जैसे HP state museum, HP state museum, ये आपने याद रखना है, ये कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट शिमला में। और इसको कब सेटअप किया गया था? 1974 में। इसी तरह से आपने याद रखना है लॉजेल डॉल, ये म्यूजियम कहाँ पे है? धर्मशाला। इसी तरह से आपने एक और याद रखना है कांगड़ा आर्ट, ये तो नाम से ही आप आइडेंटिफाई कर पाओगे, पर इसका जो इनॉग्रेशन है वो किया गया था वर्ष 1990 में। एक और आपने याद रखना है केलोंग, केलोंग म्यूजियम, यह है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। अगला क्वेश्चन है 443, Lohri festival of Pragpur is which level of festival. Pragpur का लोहड़ी उत्सव किस स्तर का उत्सव है? तो ये एक स्टेट फेयर है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला है 444, which Himalayan princely state refuse to side with the British during the war of independence of 1857। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता युद्ध के दौरान किस हिमाचली राजसी राज्य ने अंग्रेजों का साथ देने से इनकार किया था? तो वो प्रिंसली स्टेट थी बुशहर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। और अगर आपको उस राजा का नाम पता है तो इसको आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। अगला है 445, Bhadal glacier is situated in which district of HP. Himachal Pradesh के किस जिले में भादल ग्लेशियर स्थित है? ग्लेशियर्स के ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो लेक्चर बनाया है और बहुत बार इसके जो फैक्चुअल क्वेश्चन हैं उनको हमने डिस्कस किया है, तो इसको हम यहाँ पे डिटेल में कवर नहीं करेंगे। बस आपने यहाँ पे याद रखना है भादल ग्लेशियर कहाँ पे है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी। इसी तरह से आपने कुछ एक और ग्लेशियर्स है जैसे दुधोन, दुधन भी पढ़ते हैं इसको, ये आपके है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। और कुल्लू में कौन सा है एक और आपने याद रखना है पार्वती ग्लेशियर। और बाकी के जो ग्लेशियर्स है वो आपको देखने को मिलेंगे लाहौल एंड स्पीति में। अगला है 446, in which book Kalidas has made a reference about Kinnars. किस पुस्तक में कालिदास ने किन्नर के संदर्भ में अभिव्यक्ति दी है? तो कालिदास ने किन्नर को मेंशन किया है अपनी किताब कुमार संभवा। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है 447, when was national agriculture insurance scheme introduced in HP. Himachal Pradesh में किस वर्ष राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना लागू हुई थी? तो ये लागू हुई है वर्ष 2000। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है 448, the district with the lowest percentage of electrified village in HP is. Himachal Pradesh में विद्युतीकृत गांव की सबसे कम प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम जो इलेक्ट्रीफाइड विलेज है हिमाचल का वो है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। इसी तरह से हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में देखा था कि हिमाचल प्रदेश में जो टारगेट था टोटल इलेक्ट्रिफिकेशन का, उसको किस वर्ष अचीव किया गया था, तो आपने याद रखना है 1988 में। अगला है 449, Johadi fair the famous fair of Solan district of HP is associated with. Himachal Pradesh के सोलन जिले में जोहादी मेला सबसे अधिक प्रसिद्ध मेला है, वो संबंधित है। तो जोहाडी फेयर आपने याद रखना है, it is related to Guru Nanak Dev. तो right answer is option number A. अगला है 450, doctor Rajendra Prasad medical college Tanda was established in which year. किस वर्ष doctor Rajendra Prasad medical college Tanda स्थापित हुआ था? तो ये एस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ सतानवे। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। इसी तरह से कुछ एक और जो मेडिकल कॉलेजेस हैं इनको भी आपने याद रखना है। जैसे सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं Lal Bahadur Shastri, Lal Bahadur Shastri government medical college, तो ये कहाँ पे हमें देखने को मिलता है? मंडी के नेर चौक। इसी तरह से एक है पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो ये मेडिकल कॉलेज आपको देखने को मिलेगा डिस्ट्रिक्ट चंबा में। ये डायरेक्ट आपके फैक्ट्स है, ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी तरह से आर के जी मेडिकल कॉलेज, ये हमें देखने को मिलता है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर।
अगला क्वेश्चन है 451 the first vice chancellor of Chaudhary Swaran Kumar Himachal Pradesh Krishi Vishwavidyalaya Palampur was. Chaudhary Shravan Kumar Himachal Pradesh Krishi Vishwavidyalaya Palampur के प्रथम कुलपति कौन थे? तो फर्स्ट वाइस चांसलर जो थे सी एस के एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी के वो थे हेत राम कालिया। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। इसी तरह से आपने याद रखना है सी एस के यूनिवर्सिटी जो है पालमपुर की, इसको एस्टेब्लिश किया गया था एक नवंबर 1978, ठीक है, ये आपने यहाँ से याद रखना है। इसी तरह से आपने एक और याद रखनी है नौणी यूनिवर्सिटी, इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1985 में। और नौणी यूनिवर्सिटी के जो फर्स्ट वाइस चांसलर थे वो थे एम आर ठाकुर। और एच पी यू के जो फर्स्ट वाइस चांसलर थे वो थे रामकरण सिंह, आर के सिंह भी हम लिखते हैं शॉर्ट में, रामकरण सिंह। और नौणी यूनिवर्सिटी से आपने एक पॉइंट याद रखना है कि यहाँ पर जो है हिमाचल प्रदेश का फर्स्ट एनर्जी पार्क जो है वो सेटअप किया गया है, फर्स्ट एनर्जी पार्क। और इसको जो है किस वर्ष सेटअप किया गया था? वर्ष 2013 में। और सी एस के पालमपुर यूनिवर्सिटी से आपने याद रखना है कि यहाँ पर जो है दो पर्सन ने जो है यहाँ पे पेटेंट प्राप्त किया है। वो दो पर्सन कौन है? एक तो है D C Sharma, D C Sharma और दूसरा है आशा बंसल। इन दो पर्सन को जो है यहाँ पे इन्होंने पेटेंट जो है वो प्राप्त किया है। डीसी शर्मा ने जो है वो बायो इंसेक्टिसाइड इसके लिए इन्होंने पेटेंट प्राप्त किया है और आशा बंसल इन्होंने जो है वो नेचुरल डाई के लिए पेटेंट प्राप्त किया है, नेचुरल डाई। तो ये दो पर्सन भी आपने सी एस के पालमपुर यूनिवर्सिटी से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है 452, as per census 2011 area wise rank of HP in India was. जनगणना 2011 के अनुसार क्षेत्रफल के आधार पर भारत में हिमाचल प्रदेश का स्थान क्या था? तो जैसे कि आपको पता है कि भारत में 28 स्टेट्स है और 8 यूटीज़ हैं। तो अब क्योंकि आपको पता है कि नए यूटीज़ और नई स्टेट हमारी बनी है, तो उसके बाद हिमाचल प्रदेश का जो एरिया वाइज अगर हम रैंक देखें तो हिमाचल प्रदेश का रैंक है सेवनटीन्थ अगर हम एरिया वाइज बात करें, ठीक है। और वहीं अगर हम पॉपुलेशन वाइज बात करते हैं तो एचपी का रैंक आ जाता है ट्वेंटियथ, यानी कि बीसवें नंबर पे हिमाचल प्रदेश आता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो इस वीडियो लेक्चर में हम इतने ही क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और आपके जो फ्रेंड्स हैं उनके बीच इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.